Friends, welcome you all on my YouTube channel on environmental science. दोस्तों, आज हम क्विक बाइट्स में Salinity of Ocean Waters के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, यह topic paper one and paper two दोनों के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि आपको और आपके दोस्तों को ऐसे ही मेरी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहें। तो दोस्तों, कर लेते हैं discuss salinity of ocean water. दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि जो हमारा पानी नेचर में मिलता है, जैसे कि हमारा रेन वाटर और ओशन वाटर, उसमें कुछ ना कुछ हमारे सॉल्ट डिज़ोल्व होते हैं। इसीलिए हमने एक टर्म डिफाइन की है Salinity. Salinity जो हमारा टर्म होता है वो डिफाइन करता है कि हमारे Sea Water में कितना amount content of dissolve salt present है। तो बेसिकली जो हमारी यूनिट होती है Salinity की वो होती है हमारी पार्ट्स पर थाउजेंड और पीपीटी। सो जो हम इसे कैलकुलेट करते हैं, इसे कैलकुलेट कैसे करते हैं हम दोस्तों, amount of salt in gram that is dissolved in thousand gram of sea water, इसे हम ऐसे कैलकुलेट करते हैं। Salinity of 24.7 parts per thousand has been considered as the upper limit to demarcate brackish water. तो दोस्तों, ब्रैकिश वाटर को डिमार्केट करने के जो अपर लिमिट है हमारी Salinity की वो 24.7 पीपीटी है। तो दोस्तों, आपको ये याद रखना पड़ेगा, ये वैल्यू, ये वैल्यू ये आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछी जा सकती है। तो दोस्तों, अब हम देख लेते हैं टेबल जो हमारा dissolve salt in sea water को बताएगा। दोस्तों, टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें हर एक टर्म, हर एक डिजॉल्व सॉल्ट आपको याद रखना है और इसकी सीक्वेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, यह पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको तीन या चार रैंडम सॉल्ट दे दिए जाएंगे और आपको पूछ लिया जाएगा कि सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम इन इसका सीरीज़ इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कीजिए, तो आपको करेक्ट, करेक्ट वाला सीरीज़ आपको इसमें फाइंड आउट करना होगा। तो दोस्तों, आप इस सीरीज़ को इसी ही वन टू टेन की सीक्वेंस में ही याद कीजिए। जैसे हमारा क्लोरीन, क्लोरीन जो हमारा है Sea Water में वो है 18.97 ग्राम पर thousand gram of sea water. उसके बाद जो हमारा सेकंड नंबर में है सोडियम प्रेजेंट होता है हमारा Sea Water में। जो थर्ड नंबर में है वो हमारा सल्फेट होता है 2.65। फोर्थ नंबर में मैग्नीशियम 1.28 ग्राम पर thousand gram of sea water. दोस्तों, जो यूनिट है वो पर ग्राम पर thousand gram of sea water है। कैल्शियम हमारा 0.41 है, पोटेशियम 0.38 है, बाइकार्बोनेट 0.14 है, ब्रोमीन zero point zero six है, बोरेट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है, स्ट्रॉन्शियम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। दोस्तों यह सारी value N C R T fundamental of physical geography से ली गई है और ये ऑथेंटिकेट वैल्यू है। दोस्तों इस वैल्यूज़ को आप अपने नोट्स में नोट डाउन कर लीजिए और इसे याद कीजिए। दोस्तों यह question already UGC NET 2011 में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों हम देख लेते हैं highest salinity in water bodies Lake Van in Turkey, यहाँ पे हमारा 330 PPT parts per thousand salinity मिलती है। फिर हमारा जो है डेड सी, डेड सी में 238 पीपीटी है salinity and then Great Salt Lake इसमें 220 पीपीटी हमारी Salinity है। तो दोस्तों ये तीनों आप याद कर लीजिए, इसका भी आपको सीक्वेंस में पूछे जा, पूछा जा सकता है या फिर आपको मैच the column में लेक वैन और इनको इन, इनको मैच करना होगा इनकी Salinity है। दोस्तों तो ये टेबल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक, एक दो बार देखिए, ज़रूर देखिए और याद करने की कोशिश कीजिए और सीक्वेंस को याद इसी वन से टेन के लेके ही याद कीजिए। Which of the following option is correct for concentration of element in sea. तो जैसे देख दोस्तों हम आपने टेबल अगर ध्यान से देखा होगा तो इसमें देख उसमें देखा होगा कि sodium, magnesium and calcium B जो हमारा ऑप्शन है, जैसे आप देखेंगे हमारे इसमें सोडियम सबसे सेकंड नंबर पे है, फिर हमारा मैग्नीशियम फोर्थ नंबर में है और हमारा कैल्शियम फिफ्थ नंबर में। तो जो हमारी सीरीज़ जो करेक्ट सीरीज़ है वो हमारा सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम जो हमारा बी ऑप्शन है वो करेक्ट है। तो दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों आपको वो टेबल पूरा ध्यान से एक बार याद करना होगा और अपने, अपने नोट्स में अच्छे से नोट डाउन करना होगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।